कितनी बुरी है वो, सोचती है सबके अच्छे के बारे में। उसकी सूरत है गुनाहगार औरतों जैसी।
ये हम ये हम गुनहगार औरतें हैं जो अहले जुब्बा की तमकनत से न रौब खाएं, न जान बेचें, न सर झुकाएं, न हाथ जोड़ें।
नमस्कार, सलाम। NewsClick के इस खास कार्यक्रम सारे सुखन हमारे में आपका एक बार फिर स्वागत है। आज हम बात करेंगे आधी आबादी की, आधी जमीन के पूरे आसमान की।
कहते हैं आदम और हव्वा ने इस दुनिया को बनाया, लेकिन हव्वा हर बार गुनहगार ठहराई गई। और देखिए आज हव्वा तन कर खड़ी है और खुद किश्वर की कलम से कह रही है, ये हम गुनहगार औरतें हैं, ये हम गुनहगार औरतें हैं कि सच का परचम उठा के निकले तो झूठ से शाहराहें अटी मिले हैं। हर एक दहलीज पर सजाओं की दास्तानें रखी मिले हैं। जो बोल सकती थीं, जो बोल सकती थीं वे ज़बानें कटी मिले हैं। ये हम गुनहगार औरतें हैं, ये हम गुनहगार औरतें हैं कि अब ताकुब में रात भी आए तो ये आंख नहीं बुझेगी कि अब जो दीवार गिर चुकी है उसे उठाने की जिद न करना।
औरतों की ही बात को परवीन शाकिर गजल की जबान में कुछ यूं कहती हैं कि वो तो खुशबू है, वो तो खुशबू है, हवाओं में बिखर जाएगा, मसला फूल का है, फूल किधर जाएगा। और मैं सच कहूंगी मगर फिर भी हार जाऊंगी, वो झूठ बोलेगा और लाजवाब कर देगा। ये तंज, ये व्यंग भी देखिए कि वो कहीं भी गया लौटा तो मेरे पास आया, वो कहीं भी गया तो लौटा तो मेरे पास आया, बस यही बात है अच्छी मेरे हरजाई की।
पाबागिल सब हैं, पाबागिल सब हैं, रिहाई की करे तदबीर कौन। दस्त बस्ता शहर में खोले मेरी जंजीर कौन। मेरा सर हाजिर है लेकिन मेरे मुंसिफ देख ले, कर रहा है मेरे फर्द जुर्म की तहरीर कौन।
दुश्मनों के साथ मेरे दोस्त भी आजाद हैं, दुश्मनों के साथ मेरे दोस्त भी आजाद हैं। देखना है खींचता है मुझ पे पहला तीर कौन।
औरतें सिर्फ अपने बारे में ही बात नहीं करती, वे इस दुनिया जहान की बात भी करती हैं जिसे धर्म और सियासत नरक बनाने पर तुली है। पोलिश कवि विस्साव शिम्बोर्स्का अपनी कविता नफरत में कहती हैं, देखो तो अब भी कितनी चुस्त दुरुस्त और पुर असर है हमारी सदी की नफरत। किस आसानी से चूर चूर कर देती है बड़ी से बड़ी रुकावटों को, किस फुर्ती से झपट कर हमें दबोच लेती है। यह मजहब हो या वह, जो भी इसे जगा दे, यह देश हो या वह देश, जो भी इसे उठा दे, इंसाफ भी तभी तक अपनी राह चलता है जब तक नफरत इसकी दिशा नहीं बदल देती। लोग कहते हैं कि नफरत अंधी होती है। अंधी और नफरत, इसके पास तो जनाब बाज की नजर है, अपलक देखती है भविष्य के आर पार, जो कोई देख सकता है तो सिर्फ नफरत।
यही नफरत हिंदुस्तान हो या पाकिस्तान, सबको बर्बाद किए दे रही है। तभी तो पाकिस्तान की मकबूल शायरा फ़हमीदा रियाज़ हिंदुस्तान से कहती हैं, ध्यान से सुनिए, तुम तुम बिल्कुल हम जैसे निकले, अब तक कहाँ छुपे थे भाई। जो मुंह रखता वो घामड़पन, जिसमें हमने सदी गवाई, आखिर पहुंची द्वार तुहारे, हरे बधाई बहुत बधाई। प्रेत धर्म का नाच रहा है, कायम हिंदू राज करोगे, सारे उल्टे काज करोगे, अपना चमन ताराज करोगे।
amrita pritam ऐसे ही कुछ अलग अंदाज में बतियाती हैं। आज हमने एक दुनिया बेची और एक दीन खरीद लिया। हमने कुफ्र की बात की। सपनों का एक थान बुना था, एक गज कपड़ा फाड़ लिया और उम्र की चोली सिल ली। आज हमने आसमान के घड़े से बादल का एक ढकना उतारा और एक घूंट चांदनी पी ली। यह जो एक घड़ी हमने मौत से उधार ली है, गीतों से इसका दाम चुका देंगे।
ismat aapa कहती थी कि अगर औरत आजाद नहीं हो सकती तो मर्द कभी भी आजाद नहीं हो सकता। वह कहती थी, समाज ने, सिस्टम ने और सरकार ने लड़कियों को घोट कर रख दिया है और लड़कों के जहन टेढ़े कर दिए हैं। भारत की पहली महिला शिक्षिका क्रांतिकारी सावित्रीबाई फूले, जहां लड़कियों की पढ़ाई पर जोर देते हुए कहती हैं, चौका बर्तन से बहुत जरूरी है पढ़ाई, क्या क्या तुम्हें मेरी बात समझ में आई?
अशिक्षा ही दलित बहुजन और स्त्री समाज की दुश्मन है। इसे पूरे दमखम के साथ स्थापित किया सावित्री ने। हमारे जाने माने दुश्मन का नाम है अज्ञान। हमारे जाने माने दुश्मन का नाम है अज्ञान। उसे धर दबोचो, मजबूती से पकड़कर पीटो। अंधविश्वास के खिलाफ जो मारक कविता पंक्ति, आप सोचिए, अठारह सौ सत्तानवे से पहले सावित्रीबाई फूले ने लिखी थी, जिसमें अंधविश्वास, ब्राह्मणवाद और मनुस्मृति को एक साथ निशाने पे लिया था। पत्थर को सिंदूर लगाकर, पत्थर को सिंदूर लगा के और तेल में डुबोकर जिसे समझा जाता है देवता, वह असल में होता है पत्थर। यदि पत्थर पूजने से होते हैं बच्चे, तो फिर तो फिर नाहक नर नारी शादी क्यों रचाते हैं?
सामाजिक कार्यकर्ता kamla bhasin जुलूस में जलसों में गाती रहीं, हवाओं सी बन रही हैं लड़कियां, उन्हें बेहिचक चलने में मजा आता है, उन्हें मंजूर नहीं बेवजह रोका जाना। परिंदों सी बन रही हैं लड़कियां, उन्हें बेखौफ उड़ने में मजा आता है, उन्हें मंजूर नहीं उनके परों का काटा जाना।
सारा शगुफ्ता अपनी नज्म औरत और नमक में कहती हैं, इज्जत की बहुत सी किस्में हैं, इज्जत की बहुत सी किस्में हैं, घूंघट, थप्पड़, गंदुम। इज्जत के ताबूत में कैद की मेखें ठोकी गई हैं। घर से लेकर फुटपाथ तक हमारा नहीं है। इज्जत हमारे गुजारे की बात है। इज्जत के नेजे से हमें दागा जाता है। मैं कैद में बच्चे जनती हूं, जायज औलाद के लिए जमीन खिलंडड़ी होनी चाहिए। तुम डर में बच्चे जनती, तुम डर में बच्चे जनती हो, इसलिए आज तुम्हारी कोई नस्ल नहीं।
तभी फहमीदा कहती हैं, कुछ लोग तुम्हें समझाएंगे, वो तुमको खौफ दिलाएंगे, जो है वो भी खो सकता है, इस राह में रहज़न है इतने, कुछ और यहां हो सकता है।
कुछ और तो अक्सर होता है, पर तुम जिस लम्हे में जिंदा हो, ये लम्हा तुमसे जिंदा है, ये वक्त नहीं फिर आएगा। तुम अपनी करनी कर गुजरो, जो होगा देखा जाएगा।
फैज़ भी तो यही कहते हैं कि बोल कि लब आज़ाद है तेरे, बोल ज़बां अब तक तेरी है, तेरा सुतवा जिस्म है तेरा, बोल के जां अब तक तेरी है। देख के आहन गर की दुकान में, तुंद है शोले, सुर्ख है आहन, खुलने लगे कुफलों के दहाने, फैला हर एक जंजीर का दामन।
बोल बोल, ये थोड़ा वक्त बहुत है, जिस्म ज़बां की मौत से पहले। बोल कि सच जिंदा है अब तक, बोल जो कुछ कहना है कह ले।
शुक्रिया।
सलाम।